नमस्कार दोस्तों, मैं सुमीत करब, स्वागत आपका एक बार अपने यूटूब चैनल पर आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं सिगनिचर गलोबल सेक्टर 63A प्राइम अफोर्डिबल प्रोजेट्स के बारे में जिसमें आज हम दिखाएंगे आपको अपडेट कंसक्षन की कितना काम हो चुका है इस प्रोजेट्स को और समझते हैं अच्छी तरीके से लेकिन यूनिट अवलेबल नहीं है इस प्रोजेक्स के अंदर लेकिन आपको हम अपडेट का सक्षन इस वीडियो के अंदर दिखाने की कोशिज भी करेंगे और समझाने की कोशिज भी करेंगे आपको काफी हेलफुल वीडियो रहेगा यह आपके लिए और उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अगर चैनल पर पहली बार आए है या पहले आ चुके हैं लेकिन आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब ने किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिगा ताकि आने तक कुषे वाले notification video आपको मिलते रहे और update का सक्सर वीडियो या other new project वीडियो भी आपको time पे मिलते रहे ताकि आपको मार्केट का आईडिया लगता रहे कि मार्केट में क्या हल चल है कैसे क्या कुण से प्रोजेक्ट का कितना काम है कितरा भीप चुका है किसमें यूनिट है उनेबल है तो इस सारी इन्फोर्मेशन आपको इसी चैनल के उपर देखने को मिलती है तो एक बात ये भी है कि अपकोड़ेबल हाउसिंग एक परकार से एंड उस पे चल रहा है उसके बाद दीन दियाल का कंसेप्ट स्टार्ट हो रहा है मार्केट के अंदर प्रोजेक्ट आ भी चुके हैं दीन दियार के, फ्लोट्स के भी सोना के अंदर प्लोट्स और दीन दियार के फ्लोट्स दोनों आ चुके हैं, बुडगाओं के अंदर चरफ फ्लोट्स आये हैं, जल्द ही फ्लोट का कंसेप्ट आने वाला है, क्योंकि बुडगाओं के अंदर प्लोट्स का तो अब ही अगर आप एक अच्छे रेट पे लेना चाहते हैं तो सोना इजे बैस्ट ओक्षन क्योंकि वहां पे रेट अभी रिजनेवल प्राइज के अंदर है तो आप वहां ट्राई कर सकते हैं तो यह काफी वीडियो लंबी हो जाएगी I think हमें 63A के प्रोजिस के बारे में बात करनी चाहिए पहले हम वीडियो में डिस्कुस कर सुके हैं कि जो तीन दियार के सोना के अंदर जो टाउंसिप है वह आपको इसी चैनल के अंदर डली हुई है वीडियो आप उनको देख सकते हैं तीन टाउंसी फिलाल रनिंग में हैं, पीरामेड की, एकम की और अंसल्स की, तो वो आप एक बर देख सकते हैं, काफी अच्छी प्रोपर्टी है, वो भी प्रोपर्टी उनमें प्लोट साइज है, लमसन सेवंटी, स्केर यार्ड से लेके बाद सेवंटी, नाई स्केर प्रोपर तरीके से, सेक्टर 63A, सिगनेचर ग्लोबल का अफोर्डेबल प्रोजेक्ट जिसका नाम है, प्राइम, प्रोजेक्ट के बारे में, कि प्रोजेक्ट कैसा है, किस लोकेशन में है, ताकि आपको असानी होगी फिर आगे अपडेट जानने के लिए, तो ये मेप का, और जो सेक्टर 63A पढ़ता है, वो यहाँ पढ़ता है, तो ये गोलकोर्स एक्स्टेंशन रोड है, ये गोलकोर्स रोड है, ठीक है जी, और जैसे ये पहला लेप छोड़के आगे वाले लेप से आप जाते हो, तब ये 63A आता, 63A चार सेक्टरों में है, ये 63A इस इसमें कुल E टावर तक हैं, एक, दो, तीन, चार, पान, छे टावर हैं जिसके अंदर, और फ्रेट में कमर्शिल है, ये 226 मिटर रोड है, अभी आप जैसे इंट्री करोगे, तो यहाँ पे फर्स्ट में आ जाएगा कमर्शिल, यहाँ भी कमर्शिल का ब्लोक है ये, जैसे आगे चलोगे, तो इनकी कंसर्क्शन चल रहे है, फिलाल, और इधर भी एक ब्लोक है, वो अभी लोंच नहीं हुआ है, वो आगे दिखाऊंगे मैं आपको, तो इसके उपर ये हाई एक्शेंशन वायर भी जा रही है, तो अभी जो कंसर्क्शन चल रहा है, वो टावर A और बाकी में मतलब ग्राउंड फ्लोर से उपर आए है, तो वो हम आगे जिकर करेंगे, तो उससे पहले हम जान लेते कि इसके अंदर क्या चाइचा टाइप थे, टाइप 1 है, टू बी एचकी का, जो की 530 स्कैर फिट इसका कार्पेट अरिया था, बैलक्नी अरिया 90 स्कैर टाइप 3 आता है आपका, टू बी एचकी का, 23,50,000 रुपे का, कार्पेट अरिया 578 और बैलक्नी अरिया 76 का, टाइप 4 है, इसमें 23,53,000 का, 577 और 88 की आपकी बैलक्नी, और अगर आप साइज देखना चाहते हैं, तो आप वीडियो को पोज़ करके साइज देख सकते हैं, क सब्सलाग 31,000 रुपे का, और इसके अंदर जो कार्पेट अरिया आता है, वो 645 और वैलक्नी अरिया आता है, 100 स्क्रेट का, ये इसका व्यू है, टोटल अरिया है, पांच एकड का, टोटल यूनिट है, 714 यूनिट है, ये कुछ इस तरीक आपको व्यू दिखेगा, गार् टी, सी, टी, टी, किक है, तो ये 45 टावर है, ये अभी टावर लॉंच नहीं हुए है इसके, ये बाद में होंगे, कब होंगे, कुछ दिख आइडिया नहीं है इसका, ये इसका एक्टिविटीज है, मतलब स्पोर्स एक्टिविटीज है, क्रिकेट पिच्ची नोने, सो की ह हो गया है, ये आपका मबास्केट बाल का आगया है, आपका और अदर्स एक्टिविटीज आती है, ये आपका बैडमिंटन कोट हो गया, और साथ में आपको ये जो सो हो गया है, ये कुछ इस तरीके से आपको सुसाइटी मिलेगी, ये स्काइव यू है, ये कमर्शिल का व वह इसम्ने अभी सो नहीं हो रही है यह फ़र्स फ्लॉर है यह सेकंड फ्लोर पर फूद कोर्ट है मैं रोड़ है मैं रोड और से यहां गेट रहे गा कुछ इस तरीगे का दिखीए का यह कमर्सिल और पीछी अपार्टमेंट यह पूरा कमर्चिल है, अब यह है कि अब यह के इसकी कन्सक्शन अप्डेट कि अभी कन्सक्सन अप्डेट क्या है जो अब मैं बता रहा था स्टार्टिंग में जब हम यहां से ऐसे जाएंगे लंबाई में और फिर यहां भी यह टावर स्टार्ट हो जाते हैं तो इनका का सक्षन चल रहा है भी बाकी टावर ग्राउंड फ्लोर से उपर हैं दो टावर एक दो तीन च्यार पांग छे फ्लोर तक बन चुके हैं मतलब छटे फ्लोर की माईवन सैट्रिंग हो चुकी है तो बाकी का ब्लोक इदर आएगा कुछ पिस्तरीक का यह दिखेगा जो बाकी के टावर है जो बाकी टाइप जो लोंच होगा वो इदर आएगा बाद में यह वाली जो लैंड देख रहे हैं और इदर भी लैंड जाती है वो भी है क्योंकि अंदर जाने नहीं देते अलाउड इसलिए यहीं से मैं आपको गाइड कर रहा हूं कि कर्सक्शन कहा तक हो चुकी है तो यह कर्सक्शन है बाकी जो टावर्स हैं वो अभी नीचे से मतल्ब जमीन का काम हो चुका है ग्राउन फ्लोर पे जो सेट्रिंग लगनी है बस वहां से यहां से स्टार्ट हो जाएगी य यह कंपलीट होगा इस पे से उतारके दूसरे टावर्स पे आ जाएगी तो यह कुछ इस्तरी की किसी है तो अगर वीडियो पसंद आती है तो आप लाइक करें शेयर करें और चैनल को जुरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले न्यू अपडेट आपको मिलते रहें और दूसरी चीज इसमें यह है कि अभी इसमें कोई यूनिट अवलेबल नहीं है अगर आप यूनिट के लिए कॉल करेंगे तो अभी इसमें कोई यूनिट अवलेबल नहीं है करेंट ली में सिर्प कमर्शल अवलेबल हो सकता है तो इस तरह के का आपको दिखेगा यह जो पीछे आप देख रहे हैं यहाँ पे है दूप टाइम रेजिडेंसी फिरबानी का आपता है और इधर यह M3M के प्रोजेक्ट्स हैं यह सेंट एंडूज है गॉल स्टेट हैं बाकी अधर लग्जरी प्रोजेक्ट्स हैं इधर भी तो वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब परना मत बोलिए मिलते हैं अगले प्रोजेक्ट में